तो हेलो स्टुडेंट वेल्कम बेक टू माई चैनल सम्राटकर में तो दोस्तों मेरा नम्हकास और मेरे प्यारवी दर्थ ये वीडियो बहुत ही जादा वेर वेर मोस्ट आयमपी होने वाली आप लोगों के लिए क्यूंकि एक ही वीडियो में बनाया हूं इसमें एक ही वीड बनाये नहीं जाएगी आप लोगों को लोग इंपोर्टेंट के लिए ओभी प्रोष के लिए ठीक है प्रोष के सब्सक्राइब जो है आप लोगों के एक ही वीडियो में इंकिलूट कर दिया हूं मेरे प्यारवी दर्थ यो चलिए और वीडियो पर हमने टार्गेट रखा इस प्रकार 6 अप्रेल को जाकर आप लोग इंगलिस का भी पेपर अच्छे तरीके से कर डालो ठीक है चलिए मेरे प्यार विदार्थ पहला क्यूसन देखते हैं लॉंग इंपोर्टेंट क्यूसन नों भी प्रोष का देखिए यह जो पहला क्यूसन बहुत ज्यादा इंपो इंपोर्टेंट क्यूसन में आप लोगों के हेडिंग बहुत ज्यादा आवस्त है कि जैसे आपने पहला है अपको लिख देरा है सेंसिबल एंड केमपी सुनेंट में ठीक है फिर दूसरी हेडिंग आप बनाना है काइंड हाटेड आई इसमें लिकना कि आप लोगों का दूसरी हेडिंग है आपको काइंड हटेड में लिख देना है ठीक है इसके बाद दूसरा तीसरा इंपैटिक परसन आप लोगों का तीसरी हेडिंग बनाना लिखना है कि अप लोगों खतम पोस्ट माटर का चरितर चीतर नड़ देखें तीन एडिंगों में आपने क्या किया अचे तरीके से खतम कर दिया और एडिंग मराग लिखेंगे पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है आप लोगों को चलिए दूसरा प्रसन जो कि आपको याद करके जा जायर करके जाएगा मेरे प्यारविदार थो हंड़ेट पर्सेंट में गरांटी लेता हूं यहां से प्रस्ण बनना अपता है ठीक है ड्रा केरेक्टर इसके चाप लेंचो लेंचो कर चितर चितर किजा आप हैडिन डालेंगे हाड़ वर्किंग फार्मर ठीक है और इसमें कि लेंचो वाज सिंपल मैं एंड हाड़ वर्किंग फार्मर हू वर्कड ऐज एन ऑक्स इन हीज फिल्ड ठीक है इसको दूसरा लफ्स फैमिली डालेंगे है लिखेंगे इसमें कि लेंचो इंटार्ड करफ्स वाज बेडले डिश्ट्रॉएड बाइड हैल इसमें कि लेंचो डिड नाट नो देट देर वाज नो सच लिविंग पर्सन एज गोड हू कूड पूड सेंट हीम मनी इसके बाद आपको एन ऑप्टिमिस्टिक पर्सन आपको लास्ट है नी मना के लिखना है कि अल्दोज इस ओनली सोर्स आप लिविंग वाज तेकन अवेड ही सब्सक्राइब नाट लव लोज होप एंड मेंटेंड ही बिलीफ सेंगोड एज ही वाज कंफिडेंट दैट गोड वूड हेल्फ हीम इन हीज डिस्टेश ठीक है यह आपको लास्ट एडिंग एन ओंपिटमिस्टिक पर्सन ठीक है यहां तक पर्सन आप लोगों का क्यूश नेल्सन मंडेला का चरीतर चीतरन कीजिए वेर वेर मुस्ट इंपोर्टेंट की उसने सबसे पहले आप क्याल डालेंगे इंट्रोडक्शन इनका इंट्रोडक्शन में लिखेंगे कि नेल्सन मंडेला वाज ग्रेट लीडर वू फूट एजेंट अफार्थिवर्ड एंड इन यूमन प्रेक्टिस इन साथ अफेरिका ठीक है फिस दूसरे अडिन डालेंगे बी वाला ट्रू पैट्रियोट अब इसमें लिखेंगे कि नेल्सन मंडेला वाज ट्रू पैट्रियोट यह लव्ड इज नेशन एंड इस पीपूल यह वांटेट तो मेक हीज कॉंट्री ress streamingAKE और इसमें बास इसमें अद्टियन डालेंगे आपको लव फ फार सृडम अडेरेगे लिखेंगे बिसके वह हीए है जोगि데ल्संगर इसमें नेल्सन मंडेला चैल्ड यह ठीक है इस तरह तीसरी एडिंग में आप लोगों कम्प्लीट हो गया कि वेर नेलसन वाज चैल्ड ही टोड़ देट ही वाज बोर्ण फ्रीबर्ट एज यॉंग मैं इस रियलाइज देट ही इस फ्रीडम है बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट आप लोग की एडिंग है ठीक ह अब फिर देखिए तीन एडिंग में हमने क्या किया इस प्रस्टों को नेर्सल मंडेला का चरित चीतरन अच्छे से कर दिया ठीक है एक क्यूसर नबर तीसरा वेर वेर मुस्ट इंपोर्टेंट है ठीक है देखिए कैसे लिखेंगे इसका कि Annie was born on 12th June 1929. She lived in Frankfurt. Until she was four, her father immigrated to Holland in 1933. Her mother also went with him to Holland in September. Annie and her elder sister Margot were sent to HN to stay with their grandmother. Margot went to Holland in December and any followed in February. She started right away at the Montessori Nursery School. Montessori Nursery School ठीक है इस प्रकार एनी फ्रेंग का चरित चीतरन भी हमने कर दिया वेर वेर मुस्ट इंपोर्टेंट क्यूसर फोर था आई हो पीसे नोट कर जितना वतार उतना नोट करके जाए इससे बाहर नहीं जागा मेरा वादा है इंगली से सब्सक्राइब और अच्छा अंक से आप पास होंगे ठीक है चलिए मेरे प्यारविदार से क्यूसर फोर के लिए रोगाने क्यूसर फाइप इतरा पड़ चलते हैं चलिए क्यूसर वर फाइप देखे वेर मुस्ट इंपोटेंट है कि राइट करेक्टर इसके आप दा ट्र इडिशनल गौन वेकर हैड बेन केरिंग ऑन दा प्रोफेशन आफ बेकिंग ब्रेट्स ओन इवरी ओकेशन और वाज वेरी मच रिस्पेक्टेड इन दा सोसाइटी ही मेड आ म्यूजिकल एंट्री बाइंकिंग इस बंबू इस्टिक ऑन दे ग्राउंड और वाज फेट वा पर्ट आप सोसाइटी कि इविसे अंपर्टेंट पर्ट आप सोसाइटी आली हैं गी इसमें लिक्एंगा है कि दर्ट्रीशनल गोन बेकर वॉज आ इम्पर्टेंट पर आप दे गोन शोसाइटी विको ओज ये वाज दो ओन आ ओन हूर्ट डिलिवर breads on every occasion and all feast and event were incomplete with the traditional breads begged by him, ठीक है, यह आप लोगों की important part of society डाल दना है, फिर अगली adding आप डालेंगे, hard working, क्या डालेंगे, hard working, last adding यह लिखेंगे, the traditional baker was a hard working man, he came twice a day to sell his bread and carried them in basket which he placed on his bamboo stick, ठीक है, चलिए, इस प्रकार आप लोगों ने देखा कि question number 5 बी अच्छे तरीके से complete हो गया, बता रहा हूं जल्दी जल्दी क्योंकि बहुत सारा question cover करना है, और यहां से आप लोगों का प्रश्ण बनना आता है, और यहां से आप इन प् प्रश्ण बार्टियों, I hope question number 5 के लिए होगा, चलिए, question number 6 की तरह बढ़ चलते हैं, चलिए, question number 6 देखे, very very most important है, क्या है, describe the personality of people, आप कूर्ग, कूर्गी लोगों के बेक्तित्वा का वर्लन कीजिए, कूर्गी लोगों के बेक्तित्वा का वर्लन कीजिए, बोल रहा है, very culture, martial, traditional marriage and religious rituals are different from the Hindu, mainstream they were a long black coat with an embroidered waist belt known as kupiya, kurgi homes have a tradition of hospitality, they are brave and courageous, as is evident, from the numerous tales of wellers related to their sons and father, sons and father, ठीक है, यहां तक आप लोगों के question number 6, खूर्गी लोगों के बेक्तित्वा का वर्लन कीरने के लिए बोला था, हमने बहुत अच्छे तरीके से आप लिका है, जल्दी से आप इसको नोट कर लेजे, मेरे प्यारविदार थे, बहुत ज्यादा MP प्रश जरूर से आपको बड़ एक्जा में पूछे जाएंगे, ठीक है, चलिए, प्रस्ट नमबर 6 के लिए हो गया, प्रस्ट नमबर 7 की तरफ बढ़ चलते हैं, चलिए, मेरे प्यारविदार थे, प्रस्ट नमबर 7, वेर वेर मुस्ट इम्पोटेंट है, क्या है, कि राइट एक करेक्टर इसके साफ राजवीर, राजवीर का चरितर चीतर लिखे, वेर वेर मुस्ट इम्पोटेंट क्यूशन है, राजवीर का चरितर चीतर लिखे, आप हेडिन डालेंगे इंट्रोडक्शन, और लिखेंगे इंट्रोडक्शन में, कि राजवीर is a classmate of Pranjal, and he was invited to visit the tea gardens in Assam, by Pranjal, he was an ardent fan of detective stories, and was excited to see the tea plantation of Assam, इसके बाद हेडिन डालेंगे, क्या डालेंगे, हेडिन आफ, क्यूरियस हेडिन डालेंगे, और क्यूरियस में लिखेंगे, कि राजवीर was a highly curious boy, he was ready to learn and much as he could about the tea plantation of Assam, and kept on looking at the west green field, on his way to Assam, without playing attention to anything else, इसके बाद हेडिन डालेंगे, क्यूरियस में डालेंगे, क्यूरियस में लिखेंगे, कि राजवीर learnt a lot on his trip to Assam, and also impressed everyone with his knowledge and homework about tea and its production in Assam, he was curious and excited young boy, who loved gaining knowledge, who loved gaining knowledge, आप लोग ने conclusion लिख देना है, यहां तक आप लोग राजवीर का चलित चित्रोन complete हो गया, वहिर मुच्ट infect important था, मेरे प्यार वी दखी प्रस्थ नमबर 7 के लिए ओ गया है, और चलिए प्रस्थ नमबर 8 कि तरह बढ़ाएंगे, प्रस्टंमेर वेर वेर मुस्त इंपोटेंड की हाई तो सब से पहले हमागे हम लोग क्या डालेंगें इंट्रोडक्शॉनिàng time was standing in the front door away of her house and watching the street outside she got fascinated by that traveled between her village and the nearest town ठीके ये तो introduction लिख देना फिर दूसरे रिंग more mature than her age more mature than her age रिंडलना लिखना इसमें कि she is only eight years old but she was much more mature than her age she calculated the total cost of the ride on both the way and the timing of the trip and planned the safe returned without her mother's knowledge ठीके और यह प्रस्ट नबर एट था जो कि very very most important था मेरे प्यार विद्दार्थ को आई होप आपको प्रस्ट था चलिए प्रस्ट नमर आठमा के लिए प्रस्ट नमर 9 के तरफ बढ़ चलते हैं चलिए प्रस्ट नमर 9 देखे वेर वेर मुस्ट इंपोर्टेंट है कि ड्रा कैरेक्टर इसके साब कि मरें कि किशा को प्रस्ट कितर हैं और किता हैं होद इस्ट टू एड़ाईट सीए इस्ट प्रस्ट आप है किरा रहेंगे ग्रीफ इस्टिकन और लिखेंगे कि किसा गौतमी लॉब्ड हर सन और लॉट दैट सी वाज नाट रेड़ी तो एसेप्ट इस डेद सी वांटे टू मेक हिम अलाइव सी विकम सेल्फिस एंड वाज नॉट एबल तू सी दा ग्रीप्स आफ अधर्स आपको ग लब्ड हर सन वेरी मच लाइक अनी अधर मदर इन हर ग्रेट ग्रीफ सी आल्सों लोस्ट अर एबिलिटी तो थिंक्स प्रेक्टिकली फर्स्ट सी वांटेट तू मेकर हर डेथ सन अलाइव एंड आफ्टर दैट सी प्रोमिस्ट तू बुदा तू ब्रिंग मस्टर्ड सीड तो चलिए अभी प्रश्ट आप लोगों क्लियर हो गया तो मेरे प्यार विदार्च टोटल हमने कितना क्यूसन नाइन मुस्ट इम्पोर्टेंट क्यूसन डिसके इसके बाहर क्यूसन लॉंग इंपोर्टेंट जाई नहीं सकता ठीक है अगर नौ मत्तफूर प्रश्ट आप आपको अंक बहुत ही अच्छा प्राप्त कर पाएंगे और इसको आप लोगों लिक कर और इससे रिड करके यह आप पहुचे 6 अपरेल को एक्जाम देने के लिए तो मेरे प्यारे विदार थे वीडियो आपको कैसे लगी है वीडियो अच्छी लगिए तो प्लीज लाइक करके ही आप पहुचे है ठीक है चलिए मेरे प्यारे विदार थे वीडियो आपको कैसे लगिए वीडियो अच्छी लगिए तो प्ली लाइक की जो और चनल पर आया तो चलो सब्सक्राइब करके बेल आगन को प्रेस कर लिजिएगा चलिए अलांकि मिलेंगे नेक्ट वीड करने वाल